Hello everyone, welcome to my YouTube channel A H helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, जो भी स्टूडेंट IGNOU से बीएड करना चाहते हैं उनके लिए बहुत अच्छा खबर है, क्योंकि IGNOU ने फाइनली बीएड में एडमिशन लेने के लिए एंट्रेंस टेस्ट का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर दिया है। अभी के लिए लास्ट डेट 20 दिसंबर तक रखा गया है। सो, जो भी स्टूडेंट IGNOU से बीएड करना चाहते हैं तो पहले उनको एंट्रेंस टेस्ट देना पड़ेगा और एंट्रेंस टेस्ट देने के लिए उनको इस पोर्टल से रजिस्ट्रेशन करना होगा जो आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। नाउ इस वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करेंगे कि IGNOU से बीएड करने का प्रोसेस क्या होता है, आपको क्या-क्या करना होता है, एंट्रेंस टेस्ट दे दिए उसके बाद से क्या प्रोसीजर होगा उसके बारे में बात करेंगे, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है IGNOU से बीएड करने के लिए, सिलेबस क्या है, Fees कितना लगेगा, हर एक एक चीज के बारे में आप लोग को इस वीडियो में डिटेल में जानकारी मिलेगी। बस आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। ah helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, IGNOU में एडमिशन लेने वाले हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। और देखो, IGNOU से अगर आपको बीएड करना है तो सबसे पहले तो आपको बीएड के लिए एंट्रेंस टेस्ट देना होगा एंड एंट्रेंस टेस्ट देने के लिए पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा इस पोर्टल से। रजिस्ट्रेशन करने के लिए लास्ट डेट है 20 दिसंबर। उसके बाद से बीएड का एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा ऑल ओवर इंडिया में 8 जनवरी 2023 को। एंट्रेंस टेस्ट आप पास कर लेते हो, उसके बाद से मेरिट लिस्ट रिलीज होता है हर एक एक रीजनल सेंटर की तरफ से। उसके बाद से फिर और भी बहुत सारे प्रोसीजर होते हैं IGNOU से बीएड में एडमिशन लेने के लिए। तो प्रोसेस क्या होता है उसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे, लेकिन पहले आप लोग ये जान लो कि आप IGNOU से बीएड करने के लिए एलिजिबल हो या नहीं हो, क्योंकि स्टूडेंट को एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में हमेशा डाउट रहता है। तो पहले हम लोग एलिजिबिलिटी के बारे में जान लेते हैं कि IGNOU से बीएड करने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। उसके बाद से मैं आगे की फर्दर बात आप लोगों को बताता हूँ।
बीएड में एडमिशन लेने के लिए सबसे पहला क्राइटेरिया ये है कि आपका बैचलर डिग्री या मास्टर डिग्री में 50% मार्क्स होना चाहिए। चाहे आपने अपना बैचलर या मास्टर आर्ट्स से किया हो, कॉमर्स से किया हो या साइंस से किया हो, उससे मतलब नहीं होता है। अगर आप 50% लाए हो तो आप बीएड में एडमिशन लेने के लिए एलिजिबल हो। लेकिन ये पहला क्राइटेरिया, इसके अलावा भी और अदर क्राइटेरिया को फुलफिल करना होगा, लेकिन पहला क्राइटेरिया ये है कि आपका 50% मार्क्स होना चाहिए। अगर आपने बीटेक किया हो या बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग किया हो तो उसमें 55% होना चाहिए, और अगर आपने बैचलर या मास्टर्स किया हो normal social science, science, commerce या ह्यूमैनिटी से, तो आपका 50% होना चाहिए। एक और चीज मैं क्लियर कर दूं, अगर मान लो बैचलर डिग्री में आपका 50 से कम परसेंटेज है लेकिन मास्टर डिग्री में 50 या उससे ज्यादा परसेंटेज है, तब भी आप एलिजिबल होगे। ठीक है, इसमें रिलैक्सेशन भी दिया गया है 5% का, वो एससी, एसटी और ओबीसी के जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए परसेंटेज में 5% का रिलैक्सेशन दिया गया है, यानी कि बाकी अदर जितने भी स्टूडेंट हैं जनरल स्टूडेंट के लिए 50% है और जो एससी, एसटी और ओबीसी से बिलोंग करते हैं उनका 45% है क्राइटेरिया, यानी कि बैचलर डिग्री या मास्टर डिग्री में उनको 45% लाना होगा, और अगर वो लोग बीटेक किए हुए हैं तो उनको 50 परसेंट लाना होगा। अगर वो एससी, एसटी या ओबीसी से बिलोंग करते हैं, नॉन क्रीमी लेयर के दायरे में आते हैं, तब उनका 5 परसेंट का रिलैक्सेशन होगा। तो ये पहला क्राइटेरिया हुआ। इसके साथ साथ जो दूसरा क्राइटेरिया है वो ये है कि आपने एनसीटीई द्वारा रिकॉग्नाइज टीचर एजुकेशन प्रोग्राम को फेस टू फेस मोड में कंप्लीट किया होगा, तभी आप बीएड में एडमिशन लेने के लिए एलिजिबल हैं। तो इस चीज को आप लोग समझना कि दोनों क्राइटेरिया को फुलफिल करना होगा आपको। आपके पास 50 परसेंट मार्क्स भी होना चाहिए बैचलर डिग्री या मास्टर डिग्री में, और उसके साथ साथ यहाँ पे एंड बोला गया है और नहीं बोला गया है, तो उसके साथ साथ आपके पास एनसीटीई द्वारा रिकॉग्नाइज टीचर एजुकेशन प्रोग्राम का सर्टिफिकेट भी होना चाहिए जो आपने फेस टू फेस मोड में किया होगा। Face to face mode means हुआ रेगुलर मोड। और टीचर एजुकेशन प्रोग्राम कौन कौन सा है जो एनसीटीई द्वारा रिकॉग्नाइज है, तो उसका यहाँ पे लिस्ट मैंने दिया है। ये एनसीटीई का डायरेक्ट ऑफिशियल वेबसाइट से ही मैंने डाउनलोड किया है, ठीक है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहां से आप लोग चेक कर सकते हो। तो ये सभी एनसीटीई द्वारा रिकॉग्नाइज किया हुआ टीचर एजुकेशन प्रोग्राम का लिस्ट है जो आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। अगर इसमें से कोई भी प्रोग्राम आपने फेस टू फेस मोड में किया होगा तो फिर आप बीएड में एडमिशन लेने के लिए एलिजिबल होंगे। एक और चीज मैं आप लोग को क्लियर कर देना चाहूंगा जो कि बहुत से स्टूडेंट का डाउट होगा कि अगर आपने जो टीचर एजुकेशन प्रोग्राम का लिस्ट मैंने दिखाया डीएड डीएलएड, अगर ये ओपन मोड से किया होगा यानी कि एनआईओएस से किया होगा या किसी और ओपन यूनिवर्सिटी से किया होगा तो फिर आप बीएड में एडमिशन लेने के लिए एलिजिबल नहीं है। याद रखिएगा जो टीचर एजुकेशन प्रोग्राम है जो मैंने आप लोग को बताया डीएड किए हो या डीएलएड किया हो, वो अगर रेगुलर मोड से आपने किया है तभी आप बीएड में एडमिशन लेने के लिए एलिजिबल है। अगर आपने ओपन से किया है, डिस्टेंस मोड से किया है, तो फिर आप एलिजिबल नहीं होंगे। यहाँ पे क्लियरली ये चीज मेंशन कर दिया गया था कि diploma in elementary education, diploma in education through open and distance learning mode और any other teacher education program completed through ODL will not be consider as a teacher education program for admission in BEd. तो ये चीज आप लोग ध्यान में रखिएगा, क्योंकि एडमिशन लेने के टाइम पे बाकी अदर सर्टिफिकेट के साथ साथ में आपने जो एनसीटीई द्वारा recognise face to face mode में एजुकेशन प्रोग्राम कंप्लीट किया है उसका भी सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना होगा, वो भी सबमिट करना होगा। तो यहाँ पे बार बार इस चीज को मेंशन किया जा रहा है फेस टू फेस मोड, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट यही समझते हैं कि उन्होंने अगर एनआईओ से किया हो या कहीं से भी अगर डीएड कर दिया हो तभी वो लोग बीएड करने के लिए एलिजिबल होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। एनआईओ से अगर आपने किया है या किसी भी ओपन यूनिवर्सिटी से किया है तो आप एलिजिबल नहीं होंगे। आपको बीएड करने के लिए रेगुलर से ही डीएड करना कंपलसरी है। तो हम लोग समाप्त कर देते हैं। Eligibility Criteria आप लोग को समझ में आ गया होगा। 50 परसेंट बैचलर या मास्टर डिग्री में होना चाहिए और फेस टू फेस मोड में कोई भी टीचर एजुकेशन प्रोग्राम आपने कंप्लीट किया होगा तब आप एलिजिबल होंगे। कौन कौन सा टीचर एजुकेशन प्रोग्राम है उसके बारे में मैंने ऑलरेडी आप लोग को बता दिया, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, वहां से आप लोग खुद भी चेक कर सकते हो। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आप IGNOU से बीएड कर रहे हो तो उसका ड्यूरेशन कितना होगा, कौन से मीडियम में बीएड प्रोवाइड किया जाता है IGNOU में और Fees कितना लगता है। तो देखो जो मिनिमम ड्यूरेशन है बीएड करने के लिए वो IGNOU में दो साल है और मैक्सिमम पांच साल है। पांच साल तक मौका दिया जाता है आपको बीएड को कंप्लीट करने के लिए। जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन होता है वो या तो हिंदी में रहता है या तो इंग्लिश में रहता है, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप हिंदी मीडियम सेलेक्ट करना चाहते हो या इंग्लिश मीडियम सेलेक्ट करना चाहते हो। जो भी मीडियम आप सिलेक्ट करोगे उसी मीडियम में आपका स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा। अगर आपने इंग्लिश सेलेक्ट किया तो इंग्लिश में दिया जाएगा या तो हिंदी में दिया जाएगा, लेकिन आप एग्जाम इंग्लिश या हिंदी दोनों ही मीडियम में दे सकते हो।
सो now आप लोग को पता चल गया कि IGNOU से बीएड करने का Eligibility Criteria क्या है, ठीक है। अब आप लोग को Entrance Test देने के लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने से पहले मैं आप लोग को रिकमेंड करूंगा कि आप लोग बीएड का जो प्रोस्पेक्टस है ignou का वो ध्यान से पढ़ लेना। 83 पेजेस का है, लेकिन इसमें सारे रूल्स एंड रेगुलेशन दिए गए हैं ignou का, क्योंकि ignou एक ओपन यूनिवर्सिटी है एंड ignou का जो रूल्स एंड रेगुलेशन है ना वो बाकी अदर यूनिवर्सिटी से बिल्कुल अलग है। इसलिए अगर आप लोग प्रोस्पेक्टस पढ़ लोगे तो सारा चीज पता चल जाएगा। अगर कुछ समझ में ना आए तो मुझसे पूछ सकते हो। ओके, now prospectus आप लोगों ने पढ़ लिया। उसके बाद से ignou ने बीएड को लेकर एक अलग सा पीडीएफ रिलीज किया है जिसमें बीएड के बारे में ही सिर्फ बताया गया है। इसमें तो सारे रूल्स एंड रेगुलेशन यूनिवर्सिटी के बारे में बताया गया है और इसमें बीएड के बारे में बताया गया है, तो इसको भी आप लोग पढ़ सकते हो। ये दोनों पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ये सारा चीज आपने पढ़ लिया। उसके बाद से आप लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हो इस पोर्टल से। 20 दिसंबर तक Last Date. B.Ed Entrance Test के रजिस्ट्रेशन के लिए आपको वन थाउजेंड रुपीज़ पे करना होगा, जो कि नॉन रिफंडेबल होगा। अभी के लिए आपको वन थाउजेंड रुपीज़ ही पे करना है। जब आप, अ, एंट्रेंस टेस्ट को पास कर लोगे, मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ जाएगा, तब जाके ये फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ पे करना होता है। अभी आपको सिर्फ वन थाउजेंड रुपीज़ पे करना होता है, ठीक है। तो आपको इस पोर्टल पे आके सबसे पहले रजिस्टर योरसेल्फ इसके ऊपर क्लिक करना होगा एंड हर एक एक स्टूडेंट को अपना user name and password create करना होगा, यहाँ पे सारा डिटेल फिलअप करने के बाद से, ठीक है। उसके बाद से जब user name and password create कर लोगे, उसके बाद से यूजर नेम एंड पासवर्ड को पुट करके कैप्चा पुट करोगे, लॉगिन करोगे, जितना भी डिटेल है सारा डिटेल फिलअप करोगे, सभी डॉक्यूमेंट अपलोड करोगे। डॉक्यूमेंट यहाँ पे क्या क्या लगेगा वो सारा चीज यहाँ पे ऑलरेडी दिया हुआ है। अपलोड करोगे, वन थाउजेंड रुपीज पे करोगे, उसके बाद से आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। 8 जनवरी को एग्जाम है ऑल ओवर इंडिया में, तो उससे 1 वीक पहले आप लोग का हॉल टिकट रिलीज होगा। एग्जाम दोगे, एग्जाम जब पास हो जाओगे तो आपका जो भी रीजनल सेंटर है, जिस रीजनल सेंटर के अंडर में आपने, अ, अप्लाई किया है, उनके तरफ से मेरिट लिस्ट रिलीज किया जाता है। यह है नोएडा रीजनल सेंटर की तरफ से पिछले सेशन में जो मेरिट लिस्ट रिलीज किया गया था उसका यहाँ पे लिस्ट आप लोग देख पा रहे होंगे। इसी तरीके से आपके रीजनल सेंटर की तरफ से भी मेरिट लिस्ट रिलीज किया जाता है। जब मेरिट लिस्ट रिलीज कर दिया जाता है उसके बाद से आपने जो, अ, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करने के टाइम पे ईमेल एड्रेस दिया होगा, उसी ईमेल पे एक मेल आता है, वहाँ पे एक लिंक दिया जाता है, ठीक है। तो जब मेरिट लिस्ट में नाम आपका आ जाएगा उसके बाद से आपको इस लिंक के ऊपर क्लिक करना होगा। उसके बाद से यहाँ पे फिर से वही यूजर नेम एंड पासवर्ड से लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद से सारा डिटेल फिलअप करना होगा। आई मीन आपको अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। डॉक्यूमेंट में आपका 10th का मार्कशीट है, उसके बाद से ग्रेजुएशन का मार्कशीट है, सर्टिफिकेट है, एनसीटी द्वारा रिकॉग्नाइज आपने जो फेस टू फेस मोड में टीचर एजुकेशन प्रोग्राम कंप्लीट किया उसका मार्कशीट, उसका सर्टिफिकेट है, प्लस उसके बाद से और भी बाकी अदर डिटेल आपको रीजनल सेंटर की तरफ से जो Notification रिलीज किया जाएगा उसमें फॉर्मेट के साथ दिया हुआ रहेगा, वो सभी अपलोड करना होगा। और उसी पोर्टल से आपको फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का फी भी पेमेंट करना होगा। फी पेमेंट हो जाएगा, उसके बाद से आपका सारा डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा, उसके बाद से आपके पास कंफर्मेशन मेल आएगा कि आपका Admission B.Ed में कंफर्म हो गया है, ठीक है ना। तो ये पूरा प्रोसीड्योर होता है ignou से बीएड में Admission लेने का। तो मैं सम अप कर दे रहा हूं। सबसे पहले तो आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा ignou से बीएड करने के लिए, एंट्रेंस टेस्ट देना पड़ेगा, वन थाउजेंड रुपीज़ पे करना पड़ेगा। उसके बाद से आपका हॉल टिकट रिलीज किया जाएगा, उसके बाद से आपका एग्जाम होगा, एग्जाम होने के बाद से मेरिट लिस्ट रिलीज किया जाएगा, regional centre wise, regional centre wise merit list release किया जाएगा। उसमें सारा डिटेल भी दिया हुआ रहेगा कि अब आपको आगे क्या करना है। फिर अगर आपका मेरिट लिस्ट में नाम रहेगा तो आपके रजिस्टर ईमेल आईडी पे एक मेल आएगा कुछ इस प्रकार से। उसके बाद से उसमें एक लिंक रहेगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करोगे, फिर यूजर नेम एंड पासवर्ड जो आपने एंट्रेंस टेस्ट देने के टाइम पे क्रिएट किया था उससे लॉगिन करोगे। लॉगिन करने के बाद से सारा जो जो डॉक्यूमेंट आपको बोला जाएगा अपलोड करने के लिए उस ऑनलाइन पोर्टल में भी दिया हुआ रहेगा, वो आ, सारा डॉक्यूमेंट अपलोड करोगे, fifty five thousand rupees payment करोगे। उसके बाद से पेमेंट कंफर्म होगा, सारा डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा, आपके पास आएगा मैसेज कि आपका एडमिशन कंफर्म हो गया। उसके बाद से फिर हो गया, ignou में स्वागत है आपका। फिर आप बीएड कंटिन्यू करोगे। एक बार बीएड में एडमिशन कंफर्म हो गया उसके बाद से फिर क्या क्या करना होता है, आई मीन असाइनमेंट कब सबमिट करना होता है, एग्जाम कब होगा, फॉर्म फिलअप कब होगा और बाकी जितनी भी नोटिफिकेशन रहती है, जो जो इन्फॉर्मेशन रहता है वो सब आपको ah helpline चैनल पे ही टाइम टू टाइम मिलेगा। बस आप लोग ah helpline चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। सो यही सब था इस वीडियो में ignou की तरफ से बीएड में एडमिशन लेने के लिए B.Ed Entrance Test का जो अनाउंसमेंट किया गया है उसके बारे में और बीएड के बारे में सारा डिटेल इन्फॉर्मेशन मैं आप लोग को इस वीडियो में दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर आप ah helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.